कबाड़ी वाले घेर या स्लम्स एरिया में दोस्त रहने वाले लोगों की आदत ऐसी हो जाती है कि उनके मन में वहाँ से बाहर निकलने का मन ही नहीं करता। मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। Rousseau के द्वारा दोस्त एक बात कही गई थी कि जो दास होते हैं उनके पाँव में ऐसी बेड़ियाँ बांध दी जाती है कि वो उनकी आदत सी बन जाती है, उसके बाद उनका मन ही नहीं करता उनसे बाहर निकलने का। Rousseau के द्वारा दोस्त कही गई ये बात, इससे डिफाइन किया जा सकता है कि इंसान पैदा तो स्वतंत्र होता है, इंडिपेंडेंट वो उसका जन्म होता है, लेकिन सभी जगह वो बंधनों में बंधा होता है, वो जंजीरों से बंधा होता है। आखिर हम इसको समझेंगे, इससे पहले हमें ये पता होना चाहिए ये Rousseau है कौन। Modern Political Philosophy Rousseau के द्वारा जो अपनी जो थिंकिंग दी गई है, जो इसकी जो फिलोसफर एक ऐसा हुआ जो Modern Political Philosopher के अंदर इसने अपने विचार दिए। हमें ये पता होना चाहिए कि Modern Political Philosophy के अंदर दोस्त हम वेस्टर्न कंट्रीज़ के जितने भी हमारे थिंकर्स रहे हैं, चाहे वो जॉन लॉक हो गया, Rousseau हो गया, होब्स हो गया, एंड उसके बाद भी जे एस मिल हो गया, जेम्स मिल हो गया, इन सभी को हम दोस्तों स्टडी करते ही हैं। साथ ही इनमें सबसे पहले जो हमारी जो ये टॉपिक चल रही है BA political science honours semester six के अंदर, उनका जो सबसे पहला टॉपिक है इसका वो है मॉडर्निटी। फर्स्ट चैप्टर की वीडियो आ गई थी। आज के इस क्लास में हम बात करेंगे सेकंड चैप्टर जो कि Rousseau के ऊपर है, Modern Political Philosophy का। हम पहले इसकी शुरुआत करेंगे सिलेबस से पहले। दोस्त आपको पता होना चाहिए जो हमारे सिलेबस में जो सेकंड यूनिट है उसके अंदर जो हमें पढ़ना है टॉपिक वो Rousseau के बारे में, एक Critique of Modernity के बारे में। Rousseau जाना जाता है कि इसने मॉडर्निटी जो है, जो आधुनिकता है, इसने उसकी आलोचना करी। देन उसके बाद इसका जो स्टेटमेंट है, जो इसकी जो आइडियोलॉजी है, जो इसकी जो थॉट्स है, इसकी जो फिलोसफी है, वो निकल कर आई। ठीक है, इसमें सबसे पहले State of Nature पढ़ना है हमें। State of Nature मतलब एक ऐसा टाइम जब इंसान जानवरों के ही समान हुआ करता था और इक्वल सोसाइटी में बिल्कुल इक्वालिटी के साथ रहा करता था। ना कोई फैमिली हुआ करती थी, ना कोई मैरिज हुआ करती थी, ना कोई स्टेट था, बिल्कुल इक्वालिटी के साथ लोग रहा करते थे। एक ऐसी कंडीशन है, समझ सकते हो कि इमेजिनेशन वाली। ठीक है, देखते ही देखते इस कंडीशन के बाद पहला ये थ्योरी है जो Rousseau के द्वारा दिया गया। सेकंड जो हमें पढ़ना है वो है Origion of inequality, ये देखना है कि कैसे असमानता का जन्म हुआ। एंड नेक्स्ट है हमारे पास जनरल विल है, सामान्य इच्छा, डायरेक्ट डेमोक्रेसी, सेल्फ गवर्नमेंट। एक और थ्योरी दी गई है जो बहुत फेमस है, वो है सोशल कॉन्ट्रैक्ट, सामाजिक समझौता। ये दी गई है दोस्त किसके द्वारा, Rousseau के द्वारा। तो इन सभी को हम समझने वाले हैं। आज की इस क्लास में मैं आपको state of nature and origin of inequalities के बारे में समझा दूंगा। इसके ऊपर एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आना ही आना है। देन उसके बाद जनरल विल आपको समझाऊंगा, ताकि सेपरेट टॉपिक, ये थोड़े से टॉपिक समझने वाले हैं, इनको रटा नहीं जा सकता मेरे दोस्त। एक एक बार अगर आप समझ गए तो ईजिली तरीके से एग्जाम में विद पैटर्न के साथ लिख कर आ जाओगे। ठीक है, चलिए तो आज की इस क्लास को हम बिना किसी देरी के साथ स्टार्ट करते हैं। Rousseau था कौन, हम पहले इससे स्टार्ट करते हैं, इसकी बायोग्राफी से। Modern Political Philosophy का दोस्त एक फ्रेंच फिलोसफर है ये, आधुनिक युग का एक फ्रांसीसी दार्शनिक है ये, जीन जैक्स रूसो, इसका जन्म दोस्त 712 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था इसका जन्म? है स्विट्जरलैंड के जिनेवा के अंदर, जनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर है, वहाँ का इसका जन्म हुआ था। जब इसका दोस्त जन्म हुआ तो इसकी माता का देहांत हो गया। इसके बाद इसका पालन पोषण इसके पिता ने किया। लेकिन दोस्त कुछ समय के बाद जैसे ये 10 साल का हुआ रूसो, तो इसके पिता भी इसको छोड़ कर चले गए। और छोड़ के कहाँ चले गए भाई, ये तो अब अनाथ सा रह गया। और फिर ये चला गया अपने चाचा चाची के पास। फिर ये चाचा चाची के चाचा चाची के पास पला बड़ा। लेकिन उन दिनों दोस्त ये काफ़ी आवारागर्दी सीख चुका था, निठल्ला रहता था, नल्ला रहता था, ना कोई मतलब किसी से, बिल्कुल मतलब कि बिल्कुल कैसे आवारागर्दी वाला लड़का होता है, जैसे कि आज जैसे आज हम देखते हैं वैसे ही सेम लड़का बन गया था ये भी। रूसो इतना आवारागर्दी हो गया था, इसका पूरा ध्यान ही सब जगह से हट गया था। या कह सकते हो कि बिल्कुल ही हम इसको जज नहीं कर सकते कि देखने के बाद कि भाई ये आगे चल कितना बड़ा फिलोसफर बन जाएगा। ये एक ऐसा बच्चा हुआ करता था, ये बहुत शरारती। उसके बाद इसको ये लगा कि यार टाइम बहुत ऐसा हो गया और बहुत मुश्किल को इसका सामना करना पड़ा। काफ़ी गरीबी में इसने अपनी ज़िंदगी को निकाला, क्योंकि पापा का चला जाना, पापा भी दोस्त इसको छोड़ के इटली भाग चुके थे, मम्मी का देहांत हो जाना, तो इसके ऊपर इस चीज़ों का थोड़ा असर पड़ा। इसके बाद ये काम करने गया, जब ये काम करने गया तो वहाँ पे भी इसके साथ दुर्व्यवहार किया गया, मिसबिहेवियर की वजह से ये वहाँ से काम छोड़कर कहीं और चला गया। फिर इसने कहीं और भी काम किया, उसके पास इस टाइम दोस्त काफ़ी मतलब कि इसके साथ मिसबिहेवियर किया गया, एक तरीके से हम कह सकते हैं इनइक्वालिटी का, मतलब कि असमानता का इसके साथ उस टाइम बिहेवियर किया गया था। जैसे मान लो कि इसको वैसा ट्रीट किया जाता जैसे कि एक के आज टाइम उस टाइम एक काले और गोरे के बीच में किया जाता था, या कह सकते हो कि उसके बाद गरीबों का, या एक उसके बाद रिसोर्सेज नहीं है या गरीब है वो अमीर, वैसा कुछ दोस्त इसके साथ किया गया। इसी टाइम से इसके ऊपर एक इनइक्वालिटी का जो एक कंसेप्ट है भाई, ये समाज के अंदर देखो जब भी हम पे जो चीज़ बीतती है हम उसी चीज़ को एक्सप्रेस कर रहे होते हैं। और यही सेम घटना रूसो के साथ हुई जब इसने लोग जगह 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 पे काम करना स्टार्ट किया। अब कभी यहाँ काम करता, यहाँ पे इसके साथ मिसबिहेवियर किया जाता, कभी और जगह काम करता वहीं छोड़ के आता ये, तो कहीं ना कहीं इसको ये लगता कि सोसाइटी के अंदर इनइक्वालिटी है, ऐसा मानता है। और देखते ही देखते दोस्तों इसको कहीं मतलब सफलता नहीं मिली। कभी यहाँ काम करता वहाँ छोड़ता, कभी यहाँ काम करता वहाँ छोड़ता। इस दिन जब ये दिन चल रहे थे इसके बुरे दिन, तो इस टाइम इसको भाई पेट तो भरना है यार, तो क्या करता, फिर ये चोरी करना सीख गया, इसको भीख मांगना पड़ा। तो इसके पास एक्सपीरियंस आया भीख मांगने का, झूठ बोलने का, चोरी करने का, इन सभी का इसके पास एक्सपीरियंस आ गया। तो इसने अपने ज़िंदगी में उतार चढ़ाव देखे हैं और ऐसा हम सभी देखते हैं अपने लाइफ के अंदर। तो लेकिन इसके बाद क्या हुआ, 1942 के अंदर पेरिस में ये चला गया एक काम की तलाश में। इसको लगा वहाँ पे काम मिल जाएगा भाई, लेकिन जब ये पेरिस में गया तो वहाँ पे एक घड़ी घड़ी बनाने वाला है ना, घड़ी साज है ना, वहाँ पे उसके पास ये काम पे लग गया। अब उसको लगा भाई चलो यहाँ पे काम कर लेता हूँ कुछ दिन तक, लेकिन उसके बाद भी इसको वहाँ पे भी भगा दिया गया है, छोड़ दिया इसने काम। लेकिन कुछ समय के बाद ये वेनिस में, वेनिस कहाँ है दोस्त, इटली के अंदर, वहाँ पे फ्रांसीसी राजदूत का जो एक सेक्रेटरी बनकर इसने काम किया, यानी कि secretary to the French ambassador in Venice, वहाँ पे इसने काम किया। लेकिन वहाँ पे भी एक की ब्यूरोक्रेट्स के साथ, एक अधिकारी के साथ इसकी कह सुनी हो गई, वहाँ से भी इसको बाहर भगा दिया गया। देख ले भाई, ऐसा मतलब कि आवारागर्दी में रहा करता था ये, वहाँ से भी इसकी नौकरी छूट गई। लेकिन कहते हैं ना दोस्त कि किस्मत पत्ते के जो पत्ता होता है ना यार, पेड़ के पत्ते जो होते हैं उससे ढका हुआ होता है, कब वो पत्ता हटेगा आपकी किस्मत में उछल के भागेगी, रातों रात कुछ किस्मत चमका देगी। ऐसा ही कुछ रूसो के साथ हुआ। 1950 का समय था, 1950 का समय था, और इस टाइम एक एकेडमी जिसका नाम था दीजो की अकादमी, एकेडमी ऑफ डीजो, इसके द्वारा एक कंपटीशन निकाला गया जिसको निबंध प्रतियोगिता या ऐसे कंपटीशन कहा गया। और इस ऐसे कंपटीशन का टॉपिक ये था दोस्त कि क्या विज्ञान और कलाओं की प्रगति ने नैतिक आदर्शों को दूषित कर दिया है या परिष्कृत, परिष्कृत मतलब करप्ट कर दिया है, करप्टेड बना दिया है लोगों को, ठीक है, किया है। तो has the progress of science and arts contributed to corrupt और प्यूरिफाई मॉरल्स। तो इस टॉपिक पे ऊपर एक ऐसे लिखना था। कसम से भाई रूसो ने उस टाइम ऐसा लिख दिया कि इसको प्राइज तो मिला ही साथ साथ, और इसके बाद इसको एक्सपीरियंस इतना हो गया कि इसने दोस्त अपनी पाँच सात बुक लिख डाली, जिनमें इसकी सबसे पहली बुक जो थी जिसके अंदर इसने इस क्वेश्चन का आंसर लिखा क्या कि जो विज्ञान और कलाओं ने जब ऐसा इसका प्रगति होता गया तो क्या इससे इंसान भ्रष्ट बन गया है, उसकी नैतिकता खत्म हो गई है। इनका आंसर इसने अपनी बुक में दिया जो उसकी सबसे पहली बुक हुई। ये बुक आई इसकी कब, discourse on the science and arts, विज्ञान और कलाएं एक वार्ता, 1750, उन 1750 में दोस्तों इसकी ये बुक आई। ये इसकी बुक है, देख सकते हो आप, सबसे पहली बुक। और इस बुक के अंदर इस टॉपिक को इसने अच्छे से डिस्क्राइब किया जो इससे ऐसे पूछा गया था। और इस ऐसे के बाद स्पेशली दोस्त कह सकते हो कि ये इसका नाम हो गया पूरी वेस्टर्न कंट्री के अंदर और एक पॉलिटिक्स के अंदर कह सकते हो फिलोसफर बनकर ये उभरा और कहीं ना कहीं इसको काफ़ी सारी मतलब ख्याति मिल गई। आखिर इसने जवाब ऐसा क्या दे दिया, मन में आप ये भी सोचोगे। इसका जवाब ये था कि वैज्ञानिक और साहित्यिक गतिविधियों के परिणाम स्वरूप साधारणतया सारा समाज नैतिक दृष्टि से भ्रष्ट हो गया। As a result of scientific and literary activities generally the whole society has become morally corrupted. क्या हो गया दोस्त, इंसान आज जो दिख रहा है आपको वैसा, जो दिखने में ऐसा लग रहा है आपको, वो दरअसल वो अंदर से पूरा करप्टेड है। उसकी मंशा हमेशा यही होती है कि कहाँ से उसको करप्शन का मौका मिले और बहती गंगा में वो हाथ धो दे। और ये पूरी कहानी रूसो के द्वारा उस टाइम कही गई थी। मैंने पूरा पैराग्राफ का एक लाइन में आपको बता दिया कि इसने ये आंसर दिया। इसके बाद दोस्तों ये हुआ कि मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफर के अंदर रूसो का नाम चला गया और देखते देखते इसने और भी अपनी थिंकिंग देनी स्टार्ट कर दी। फिर एक और बुक लिख दी इसने, उस बुक का नाम था discourse on the origin and foundation of inequality. ये 1755 में आई थी, विषमता की उत्पत्ति और आधार पर वार्ता। जो हमारा टॉपिक है सेकंड यानी कि ओरिजिन ऑफ inequality, इसका जो विचार है इस बुक के अंदर है। इस बुक का नाम क्या है? Discourse on the origin and foundation of inequality. कब आई ये बुक? 1755 में। ठीक दोस्तों, पाँच साल के बाद ये भी बुक आ गई। इसको शॉर्ट में कहा जाता है विषमता पर वार्ता यानी कि डिस्कोर्स ऑन inequality. और इसके अंदर इसने inequality पे विचार दिया अपने, क्योंकि इसके साथ बचपन जो घटनाएं घटी, कैसे इसको दोस्तों व्यवहार किया गया, और उन घटनाओं को इसने अपने इस बुक में बताया। इसने कौन कौन सी बातें बताई कि मनुष्य जो स्टार्टिंग में दोस्त, इसको State of Nature कहा जाता है, स्टेट ऑफ जो नेचर का कंसेप्ट है, ठीक है, कि इंसान जो स्टार्टिंग में प्राकृतिक अवस्था में होता है, किसमें होता है? नेचर की कंडीशन में होता है, प्राकृतिक अवस्था में होता है। तो जब इंसान प्राकृतिक अवस्था में होता है तो मनुष्य तो शुरू शुरू में पशुओं की तरह, देखो इसने जो तुलना करी है इंसानों की, वो पशु एनिमल्स से करी है। क्यों? क्योंकि एनिमल्स भी बिल्कुल जैसे एक गाय होता है यार, गाय आराम से अपना बैठा रहता है, है ना, बिल्कुल ना किसी को छेड़ता है, अपने आप से मतलब रखता है, कहीं बैठ जाता है, सो जाता है, बस काम खत्म है। लगता है वो सुख भी है दुख भी है, तो अपने ज़िंदगी में किसी को कोई दुख तो देता नहीं है भाई, कोई कंपटीशन तो है नहीं यार। तो सेम इसी तरीके से मनुष्य शुरू शुरू में पशुओं की तरह प्राकृतिक दशा, State of Nature में अकेले अकेले शांतिपूर्ण तरीके से रहता है। यानी कि स्टार्टिंग में ह्यूमन्स कैसे रहता है? अलोन ही, बिल्कुल ही अकेला रहता है, पीसफुली रहता है, in the state of nature, like animals आप कह सकते हो, जानवरों की तरह रहता है वो। समाज के निर्माण के साथ ही जैसे ही दोस्तों ने आगे चल के पॉपुलेशन बढ़ते चली गई, सोसाइटी क्रिएट हो गया, तो इंसानों ने तीन चीज़ों को अपना लिया और इसके वजह से समाज में इनइक्वालिटी आ गई। अब वो तीन चीज़ कौन से हैं? सबसे पहला हैसियत। लोगों ने अपनी हैसियत को और लोगों से बढ़ाना स्टार्ट कर दिया, जिसको हम सोशल स्टेटस कहते हैं। भाई मैं तेरे से ऊंचा हूँ, या हम किसी को अपने से नीचा दिखाने से दोस्त बाज नहीं आते। और यही सेम कहानी रूसो ने बहुत पहले बता दिया। ठीक है, स्टेटस सिम, एक सिंबल लग गया, संपदा, जिसके पास वेल्थ होगा, रिसोर्सेस होगा, पैसा, धन दौलत, गाड़ी, घोड़ा, बंगला, ये सब होगा। एंड थर्ड है power, political power, social power, economic power, power. Status, wealth और पावर। स्टेटस ने, वेल्थ ने एंड पावर ने, एस डब्ल्यू पी, इन तीन चीज़ों ने inequality को प्रमोट कर दिया। और यहीं से स्टार्टिंग होती है एक नया चैप्टर जिसका नाम था चैप्टर टू के जी एफ का, जिसके लिए बहुत बेसब्री से इंतजार हो रहा है। दोस्त कहने का मतलब ये है कि अब एक नया टॉपिक स्टार्ट हुआ है यहाँ से inequality का। ठीक है, अब यहाँ से स्टार्टिंग क्या होती है? inequality, यानी कि असमानता पर इसने अपना विचार दे दिया। अब इस असमानता के ऊपर जो इसकी विचारें दी गई है, हम इस टॉपिक को समझने से पहले हम ये ध्यान रखना है पहले कि राजनीतिक और जो सामाजिक समस्याएं हैं, जो भी पॉलिटिकल और जो सोशल इश्यूज हैं, उन इश्यूज को ख़त्म करने के लिए अपने इसने विचार दिए हैं। और ये एक दो बुक में नहीं, डिस्कोर्सेज ऑन दी इनइक्वालिटी में दिया इसने दोस्त, है ना। एंड काफ़ी सारी इसने अपनी बुकों में दिया, जिसमें और भी इसके बुक है, जैसे कि यहाँ पे देखोगे दोस्त तो ईमेल एंड सोशल कॉन्ट्रैक्ट इसकी बुक है, ठीक है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट यानी कि सामाजिक अनुबंध, जो कि 1762 में आई है, 1750 में आई, फिर 1755 में आई, फिर 1762 में इसकी दोस्तों बुक आई। तो ईमेल हो गया और सोशल कॉन्ट्रैक्ट हो गया। तो दोस्त डिस्कोर्सेज ऑन दी इनइक्वालिटी पहली बुक ये, और दूसरी बुक सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ये दो बुक इसकी बहुत फेमस हुई, जो कि आज तक इसकी इन थ्योरीज को काफ़ी पढ़ाया भी जाता है और एडॉप्ट भी किया जाता है। अब इसकी थ्योरीज क्या है हम ये समझेंगे। और इस इसके काफ़ी सारी मैगजीन्स, काफ़ी सारी बुक छोटी छोटी निकली, जिनमें कन्फेशंस हो गया, डायलॉग्स हो गए, है ना, और रिवेरीज हो गए। ये सारे ऐसे कुछ छोटे मोटे और भी बुक्स हैं जो कि आपको पता होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों हम ये देखते हैं कि इसने जो थ्योरी दिया अपनी इन बुकों के अंदर सामाजिक अनुबंध का, सोशल कॉन्ट्रैक्ट का, हम पहले ये भी थोड़ा सा समझते हैं, फिर हम जनरल विल भी समझेंगे, State of Nature भी समझेंगे, फिर इनइक्वालिटी भी समझेंगे, ताकि टॉपिक हमें सभी समझ में आए, बारीकी से समझ में आए। रूसो है कौन, आखिर हम इसको पढ़ क्यों रहे हैं मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी के अंदर। पहले आपको मैं ब्रीफली में ये समझा देता हूँ कि सामाजिक अनुबंध का मतलब क्या है। तो मान लो इंसान जब नेचर ऑफ स्टेट की कंडीशन में रह रहा था ना, वहाँ पे कोई ज़्यादा लोग थे, इंसान बिल्कुल इक्वलिटी के साथ रह रहे थे और शांतिपूर्वक रह रहे थे, खुशी से रह रहे थे, किसी का डर नहीं था, कोई डर नहीं था इंसानों को, और इस तरीके से इंसान रह रहे थे। लेकिन कुछ समय बाद इंसानों को ये लगा, जब पॉपुलेशन बढ़ती चली गई, कि सोसाइटी में कुछ ऐसे लोग बन गए हैं जिनके पास रिसोर्सेस इकट्ठे होते जा रहे हैं, वो कुछ लोगों के पास है नहीं, तो ऐसे लोगों को इन लोगों से खतरा होने लग गया। तो इन लोगों ने क्या किया, आपस में मिलकर एक कॉन्ट्रैक्ट किया कि भाई देख सुन, हम तेरे को अपनी पूरी पावर को सौंप रहे हैं और तू एक राजा बन जाएगा और तू इन सब पे राज करेगा, लोगों के लिए कानून बनाएगा और लोगों की जो राइट्स हैं उनको प्रोटेक्शन देगा। और इस तरीके से इसको कहा गया सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी। जब लोगों ने मिलकर अपनी सारी शक्तियां, जिसको हम कंसेंट या सहमति कह सकते हो, एक इंसान को दे दी जो राजा कहलाया, और वही राजा मिलकर लोगों पे शासन करेगा, लोगों को प्रोटेक्ट करेगा ताकि उनको कोई खतरा ना हो सके। अगर राजा ऐसा करने में फेल हो जाता है तो लोगों को ये अधिकार होगा कि वो उन राजा को वो हटा दे। इसी को तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी कहा जाता है, ठीक है। और ये थ्योरी सिर्फ रूसो ने नहीं दिया दोस्त अकेले, ये रूसो और लोगों ने मिल के दिया है। पहले इससे समझने पहले एक डायग्राम मैंने आपको यहाँ पे समझाया। देखिए मान लीजिए सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, ये क्या क्या हुआ, ये लोग हैं, लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट किया किसके साथ, एक ऐसे बंदे के साथ जो कैपी वाले लोगों पे शासन करने के लिए, उसको ही हमने किंग कह दिया, और किंग मतलब गवर्नमेंट, राजा या राज्य कह सकते हो आप, ठीक, गवर्नमेंट। तो ये जो एग्रीमेंट हुआ वो लोगों और गवर्नमेंट के बीच में हुआ है। तो इन दोनों के बीच में एग्रीमेंट होने से ये हुआ कि गवर्नमेंट ने लोगों को एश्योर किया, क्या किया कि वो ये देखो, ये देखो गवर्नमेंट क्या कर रही है लोगों को कि प्रोटेक्ट देयर राइट्स, कि ये लोगों की जो राइट्स है ये उसको प्रोटेक्ट करेंगे। इसीलिए इन लोगों ने क्या दिया है दोस्त, लोगों ने अपनी सारी जो पावर है वो इसको दे दी। ये डायग्राम सही से समझना ताकि एग्जाम में आप बना सको इसको। पहला, गवर्नमेंट ने अगर देखोगे दोस्त अब जो डायग्राम को सही तरीके से तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। ये देखिए, लोगों ने अपनी सारी पावर दे दी, पावर मतलब अपनी सहमति दे दी कि हाँ भाई तू हम पे शासन कर ले, तब ये राजा बन गया। इसने एश्योर किया लोगों को कि वो प्रोटेक्ट करेगा आप सभी के राइट्स को, लोगों के राइट्स को। पहला ये है दोस्त। इस तरीके से गवर्नमेंट अगर प्रोटेक्ट नहीं कर पाती है पीपल्स राइट्स को, तो लोगों को ये अधिकार होगा कि वो इस गवर्नमेंट को रिप्लेस कर दे। कहने का मतलब दोस्त ये है कि रूसो ने एक इमेजिनेशन किया कि एक टाइम था जब State of Nature था, जब बिल्कुल ही सब लोग इक्वलिटी के साथ रहते थे, जानवरों के समान लोग भी अपना बिहेवियर कह सकते हो कि बिल्कुल सर्वाइव करते थे, ना कोई दोस्त समान था, ना कोई असमान था, ना कोई गरीब, ना अमीर, ना कोई काला, ना गोरा, कोई किसी चीज़ का कोई भेदभाव नहीं था। सभी लोग अपने खुशी से पीसफुली तरीके से, शांतिपूर्वक तरीके से रहा करते थे, शांतिपूर्वक रहते थे, यानी कोई मार झपट नहीं करता था, कोई किसी को तंग नहीं करता था, एक इंसान दूसरे इंसान को दोस्त डर नहीं था, एक ऐसे कंडीशन में रहते थे। तो इस कंडीशन के बाद जैसे ही पॉपुलेशन बढ़ते चली गई, आगे चल के कंपटीशन होते चले गया सोसाइटी के अंदर, लोगों ने अपनी स्टेटस को देखना स्टार्ट कर दिया, वेल्थ को इकट्ठा करना, यानी कि जो रिसोर्सेज है वेल्थ को, उनको इकट्ठा करना स्टार्ट कर दिया, और सोसाइटी में देखते ही देखते इनक्वालिटीज़ आनी स्टार्ट हो गई। और फिर इसके बाद जो लोगों को ये खतरा लगने लग गया कि अब हमें एक ऐसी गवर्नमेंट चाहिए, एक ऐसी अथॉरिटी चाहिए जो हमें सुरक्षा दे सके, हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट कर सके। और इन्हीं चीज़ों को प्रोटेक्ट करने के लिए लोगों ने एक एग्रीमेंट किया एक ऐसे इंसान से जो राजा कहलाया, जो इन लोगों को प्रोटेक्ट कर सके। That is called social contract theory. समझ में आ गया आपको सामाजिक समझौता सिद्धांत किसे कहते हैं? लेकिन यह सिद्धांत अकेले रूसो ने नहीं दिया, सबसे पहले ये सिद्धांत होब्स के द्वारा दी गई, उसके बाद जॉन लॉक के द्वारा, देन फाइनली दोस्त रूसो के द्वारा दी गई है। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी जब भी हम कभी लिखते हैं या समझते हैं या अब कभी एग्जाम में आप एक्सप्लेन भी करो तो इन दोनों का नाम लिखना मत भूल जाना दोस्त, वरना आंसर अधूरा रह जाएगा। बेशक इनकी क्रिटिसाइज़ की गई, किन क्यों इनकी क्रिटिसाइज़ की गई और ऐसा क्या इन्होंने किया, पहले हमें ये पता होना चाहिए। तो चलिए पहले हम ये समझते हैं कि जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट की जो थ्योरी है, मैं पहले आपको ब्रीफली में समझाऊंगा टॉपिक को, देन उसके बाद जब हम डीपली पढ़ेंगे तो इस चैप्टर को अच्छे से जो आपके एग्जाम्स के पर्पज़ से है, जैसे कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी हम डीपली पढ़ेंगे अभी, एंड जनरल विल पढ़ेंगे और इनक्वालिटीज़ वाला टॉपिक पढ़ेंगे रूसो का, ये जो मेन विचार है। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में इन तीनों को द्वारा दी गई है। दोस्त आपने फर्स्ट ईयर के अंदर पढ़ा होगा लिबरलिज्म के बारे में, उदारवाद के बारे में। उदारवाद का जो लाने का जो जो नाम दिया जाता है कि जो उदारवाद को लेकर आया इस मॉडर्न पीरियड के अंदर, वो होब्स है। लेकिन अल्टीमेटली जो फादर है उदारवाद का, लिबरलिज्म का, वो लॉक है। लॉक के बाद आया है रूसो। तो ये उदारवाद लाने के बाद भी सबसे पहले लाने वाला बंदा होब्स है, लेकिन पिता ये बन गया उदारवाद का। लिबरलिज्म का दोस्त फादर जॉन लॉक को कहा जाता है। आखिर होब्स को क्यों नहीं किया कहा गया, चलिए पहले ये समझते हैं हम। इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि उदारवाद किसे कहते हैं। उदारवाद या लिबरलिज्म एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो सोसाइटी के अंदर लोगों को फ्रीडम, लिबर्टी, that means है ना, लिबर्टी की बात करता है, इक्वलिटी, जस्टिस की बात करता है, डेमोक्रेसी की बात करता है, और स्टेट कम से कम इंटरफेयर करे लोगों के कामों में, और मैक्सिमम काम लोग खुद ही कर ले। तो एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो स्टेट को इन सभी चीज़ों को लोगों को देने की बात करता है। तो ऐसी आइडियोलॉजी है लिबरलिज्म। तो अब हम पहले ये समझते हैं सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी। सबसे पहले हम बात करते हैं थॉमस होब्स की। इसका जो टाइम पीरियड है वो 1588 में इसका जन्म हुआ था और 1679 में ये मर गया था। तो सबसे पहले यही आया 1588 में, फिर 1632 में और 1712 में ये आया। तो सबसे पहले ये है, पहले इसके बारे में समझते हैं कि होब्स का क्या कहना था दोस्त सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी पे। इसने क्या किया दोस्त, इसने पूर्ण सत्तावाद का समर्थन किया का है। इसका कहना था कि एब्सोल्यूटिनिज्म, यानी कि एक ऐसा थ्योरी इसने दिया जिसमें एब्सोल्यूटिनिज्म यानी कि सारी पावर लोगों ने एक ऐसे इंसान को दे दी जो उसको प्रोटेक्ट करेगा। इसको कहा गया पूर्ण सत्तावाद, एब्सोल्यूटिनिज्म। अभी दोस्त आपको मैं इसको पहले समझाता हूँ कि एब्सोल्यूटिनिज्म का मतलब क्या होता है। देखिए, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में जो होब्स के द्वारा दी गई है वो ये दी गई है। इसका ये कहना था, जैसे कि रूस ने इमेजिन किया State of Nature कंसेप्ट, इसने भी कहा, इसने कहा कि पहले एक प्राकृतिक अवस्था होती है, एक प्राकृतिक अवस्था होती है। इस प्राकृतिक अवस्था का मतलब होता है एक ऐसी अवस्था जिसको हम State of Nature कह सकते हो आप, ठीक है, State of Nature. तो होब्स के अनुसार जो State of Nature है, जो State of Nature है वो दोस्तों ये है कि इस State of Nature के अंदर पॉपुलेशन बेशक कम है, लोग इस तरीके से रहते हैं कि इस कंडीशन को होब्स ने अराजकता की व्यवस्था कहा है। अराजकता की व्यवस्था, अराजकता की व्यवस्था का मतलब होता है यहाँ पे कोई राज्य नहीं है, कोई स्टेट नहीं है, ना ही कोई अथॉरिटी है, ना ही कोई गवर्नमेंट है। इसी वजह से एक इंसान को दूसरे इंसान से खतरा बना रहता है कि कब दोस्त कोई इंसान इस पे अटैक कर दे, क्योंकि एक जो कमज़ोर होगा उसको मतलब कि एक दूसरे इंसान से डर हमेशा बना रहेगा। तो ये मार काट की व्यवस्था या अशांति की व्यवस्था या जिसमें मतलब कि कह सकते हो कि बहुत ही अराजकता है, अनार्किस्ट सिस्टम यहाँ पे बना हुआ है पूरा, ये होब्स कहता है। तो इसी वजह से ये सभी लोग इस डर के वजह से कि इनकी सुरक्षा कौन करेगा, ये आपस में मिलकर एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि इन्हीं आपस में एक ऐसा इंसान होगा जिसको ये सारी अपनी सत्ता सौंप देंगे, अपनी सहमति दे देंगे। मान लो कि इन्होंने इस इंसान को अपनी पूरी, इस पूरी मान लो पॉपुलेशन है एक जगह की, और इन्होंने बोला कि भाई तू हमारा राजा होगा, और ये बन गया राजा। तो लोगों ने अपनी सहमति से इसको राजा बनाया है, तो अल्टीमेटली इसके पास वो सारी पावर्स आ गई हैं जो आज हम अपने नेताओं को, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति को देते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर। तो सेम पहले मार्केट सिस्टम हुआ करता था, तो वैसे ही लोगों ने दे दिया, राजतंत्र के अकॉर्डिंग राजा बन गया ये, और इस तरीके से अब ये इन पर शासन करेगा। लेकिन होब्स ने ये कहा कि लोगों ने अपनी सहमति से इसको अपनी सत्ता दिया है, अथॉरिटी दी है, पावर दी है, तो ये लोगों को सुरक्षा करेगा, उनको खुशियों के लिए काम करेगा, है ना, उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करेगा। अल्टीमेटली अगर ये मतलब कि अभी लगता है कि ये सब बातें सुनने में बहुत अच्छा, लेकिन दोस्तों हुआ ये कि होब्स कहता है कि अब ये लोगों ने सब शक्ति दे दी है अपनी, तो अब ये राजा बन गया, अब लोगों को ये अधिकार नहीं होगा कि ये इसको हटा दे। कहने का मतलब ये हुआ कि ये राजा अब काम इनके लिए करे या ना करे, बनने के बाद लोगों के पास ये राइट नहीं होगा कि वो किसी भी राजा के खिलाफ में जाए, वो उनके अगेंस्ट में जाके रिविलियन या जाके दोस्त कह सकते हो आप उनका विद्रोह करें, उनके अगेंस्ट में विरोध करें। ये राइट होब्स ने लोगों को नहीं दिया। इसलिए कहा जाता है होब्स ने पूर्ण सत्तावाद, एक तरीके से डिक्टेटरशिप, तानाशाही का सपोर्ट किया। इसको हम कहते हैं एब्सोल्यूटिज्म। क्लियर है एब्सोल्यूटिज्म की, यानी कि जो पूर्ण सत्तावाद की थ्योरी, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि इसने पूर्ण सत्तावाद का समर्थन कर दिया, लोगों को राइट्स नहीं दिया अगेंस्ट में कि अगर राजा कोई मान लो कि तानाशाही बन जाए और वो लोगों को इग्नोर करना स्टार्ट कर दे, और जैसा State of Nature कंडीशन में मार्केट हो रहा था वैसे ही सेम कंडीशन आ जाए, तो क्या फ़ायदा लोगों का इसको सत्ता सौंपने का, इसको पावर देने का। तो सेम इसी कंडीशन की वजह से यह क्या हुआ, होब्स की इन बातों को क्रिटिसाइज़ किया गया। और होब्स के बाद इन सभी बातों को क्रिटिसाइज़ किया किसने, जॉन लॉक ने। जॉन लॉक ने कहा कि ये टकला पागल हो गया है, ये टकला पागल है, ये क्या बोल रहा है कि राजा को हटाया नहीं जा सकता, ऐसे कैसे हो सकता है भाई। इसलिए इस होब्स को क्रिटिसाइज किया गया किसके द्वारा, जॉन लॉक के द्वारा। और जॉन लॉक ने क्या किया, एक ऐसी सरकार बनाई जो कि लेजिटिमेसी के साथ बनी हो। That means अभी आपको मैं पहले कंसेप्ट समझा देता हूँ। जॉन लॉक का कहना था कि वैध शासन शासितों की सहमति, कंसेंट पर आधारित होनी चाहिए, यानी कि लेजिटिमेट होना चाहिए लोगों का उस राजा के प्रति, यानी कि लोगों ने अपनी सहमति से उस राजा को चुन लिया। और जब मान लो कि जब इंसान धरती पे, वैसे ही मान लो कि जब हम एक एग्जांपल लेके समझाऊं, जब State of Nature की कंडीशन होती है तो State of Nature की कंडीशन में सेम वही बात जो होब्स ने कही, जो रूसो ने भी कही कि यहाँ पे सब लोग रह रहे होते हैं, है ना। जैसे होब्स ने कहा यहाँ पे तो अराजकता की व्यवस्था है, यहाँ पे युद्ध की कंडीशन बनी रहती है, यहाँ पे कब कौन किसको मार दे ऐसा कुछ पता नहीं है, यानी डर के माहौल में रह रहे हैं, जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला यहाँ पे बातचीत है भाई, जो मतलब कि ताकतवर होगा वो तो जीत जाएगा, कमज़ोर लोगों को दबा दिया जाएगा, ऐसी कंडीशन यहाँ पे बनी हुई है। लेकिन जॉन लॉक कहता है कि मान लो इसी कंडीशन में लोगों के पास बेशक कुछ भी नहीं है, कोई प्रॉपर्टी ना हो एंड कोई उनके पास कुछ भी ना हो चलेगा, लेकिन लोगों के पास नेचर ने राइट्स दिए हैं। अब वो राइट्स है नेचुरल राइट्स। उन नेचुरल राइट्स के अंदर क्या आता है दोस्त, राइट टू लाइफ, जीवन का अधिकार, राइट टू लिबर्टी, स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू संपत्ति, प्रॉपर्टी का अधिकार, यानी राइट्स टू प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी यानी आपकी बॉडी, आपकी शरीर, ये प्रॉपर्टी तो है भाई, इसी से तो सारी प्रॉपर्टी बनती है, दुनिया भर की प्रॉपर्टी इस शरीर से तो बनती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो ये जो तीनों राइट्स हैं, इन लोगों ने क्या किया, यानी कि एक लोगों ने मिलके, सभी उस एरिया के लोगों ने मिलके आपस में, ये भी सेम सेम जैसे होब्स ने इमेजिनेशन करी वैसे लोग भी इमेजिनेशन इमेजिनेशन कर रहे हैं कि जब State of Nature की कंडीशन होगी, प्राकृतिक अवस्था होगी, तो लोग आपस में मिलकर एक ऐसे इंसान को अथॉरिटी सौंपेंगे, सत्ता देंगे, पावर सौंप देंगे जो इस नेचुरल राइट्स को प्रोटेक्ट कर सके। और अगर वो प्रोटेक्ट करने में फेल हो जाता है, that means अगर वो प्रोटेक्ट नहीं कर पाता है या वो लोगों को सेम इग्नोर करना स्टार्ट कर देता है या लोगों के मतलब कि इंटरेस्ट में काम नहीं करता है, तो लोगों को ये राइट होगा कि वो ऐसे राजा को सत्ता से उखाड़ के फेंक दे और नए राजा को उस जगह पे बिठा दे। तो लोगों को इसने आंदोलन करने का, विद्रोह करने का, राजा के अगेंस्ट में जाने का राइट्स देने की बात कही है। इसी वजह से जॉन लॉक को लिबरलिज्म का फादर कहा जाता है। क्लियर दोस्त? और इसकी जो थ्योरी हुई वो वो कहलाई लोकप्रिय प्रभुसत्ता, पॉपुलर सोवरेनिटी। पॉपुलर सोवरेनिटी का मतलब क्या हुआ? एक ऐसी गवर्नमेंट जो लोगों के इंटरेस्ट में काम करती है और अगर वो लोगों के इंटरेस्ट में, लोगों के हित में काम नहीं करेगी तो लोगों को ये अधिकार होगा कि वो लोग मिलकर उस राजा को हटा दे गद्दी से। क्लियर है? उस राजा को हटा दे गद्दी से। तो इसकी बात को जॉन लॉक ने नकार दिया, क्रिटिसाइज किया। और जो इसने इसने जो होब्स ने कहा वो एब्सोल्यूटिनिज्म यानी कि पूर्ण सत्तावाद कहलाया, एंड जो जॉन लॉक ने कहा उसको लोकप्रिय प्रभुसत्ता, पॉपुलर सोवरेनिटी के नाम से कहा गया। अब इसके बाद आता है एक और बंदा जिसका नाम था रूसो। और बेसिकली जो हमारा चैप्टर चल रहा है वो रूसो के चल रहा था, इसको हम नकार तो सकते नहीं। रूसो और तेज भाई, इसने क्या किया, इसने होब्स की बातों को और जॉन लॉक की बातों को दोनों को मर्ज कर दिया। और दोनों को मर्ज करने के बाद इसने जो थ्योरी दिया उसको कहा गया जनरल will. समझ में आ गया दोस्त? पहला पूर्ण सत्तावाद होब्स के द्वारा, जिसको हमने एब्सोल्यूटिनिज्म कहा। सेकंड थिंग जॉन लॉक के द्वारा, जिसको हमने पॉपुलर सोवरेनिटी है, क्या कहा हमने दोस्त इसको, अरे क्या क्या भाई, पॉपुलर सोवरेनिटी, ठीक है, यानी कि लोकप्रिय प्रभुसत्ता। एंड थर्ड जो रूसो के द्वारा दी गई लोकप्रिय प्रभुसत्ता, किसकी, लोक वाली, जॉन लॉक वाली दोस्त, ठीक है, एंड होब्स वाली एब्सोल्यूटिज्म यानी कि पूर्ण सत्तावाद, इन दोनों को प्लस करके इसने जो थ्योरी दी वो कहलाई सामान्य इच्छा। इसका भी यही कहना था कि लोग जब State of Nature की कंडीशन में होते हैं तो आपस में मिलकर वो आप एक एग्रीमेंट करते हैं और उस एग्रीमेंट के तहत उन्होंने अपनी सारी पावर, अपनी इच्छाएं एक ऐसे इंसान को सौंप दी होती है जो उस पर शासन करेंगे। अल्टीमेटली अगर वो शासन करने में, अगर वो लोगों की प्रोटेक्ट करने में फेल हो जाता है तो लोगों को ये राइट होना चाहिए कि वो उस राजा को हटा के उखाड़ के फेंक दे। लेकिन दोस्त ये फेमस हुआ अपनी सामान्य इच्छा जनरल विल की थ्योरी की वजह से। जनरल विल की थ्योरी क्या है इसके बारे में बात करेंगे। इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए दोस्त कि जॉन रॉल्स होब्स के बाद जो रूसो आया, इसकी इन्हीं थ्योरी और इन्हीं आइडियोलॉजी की वजह से, क्योंकि दोस्त ये फ्रांस में भी गया, इटली में भी गया एंड स्विट्जरलैंड में तो भाई था ही है। तो फ्रांस में जाने के बाद इसकी जो आइडियोलॉजी रही वो बहुत तेज़ी से आपस में फैलनी स्टार्ट हुई। लोगों ने राइट की बात करनी स्टार्ट कर दी, राजा के बारे में बात करी, लोगों ने अपनी मर्जी से चुनने की बात करी, तभी जाकर जो लुई सोलवा को हटाने की बात हुई इस टाइम। और इसका प्रभाव पड़ा फ्रांस की क्रांति पे। फ्रांस की जो क्रांति हुई फ्रेंच रेवोल्यूशन 1789 में, इसके ऊपर रूसो का दोस्त प्रभाव था, क्योंकि सोसाइटी के अंदर लोगों को जगाने का काम वही करते हैं जो सोसाइटी में या पढ़े लिखे लोग हैं, जो जानते हैं कि स्टेट और लोगों के बीच में क्या संबंध है और लोगों के क्या राइट्स हैं और लोगों को क्या मिलना चाहिए स्टेट के द्वारा। इन लोगों ने दोस्त लोगों को जगाने का काम किया। यहीं से क्या है दोस्त पुनर्जागरण, एनलाइटनमेंट हमने देखा था दोस्त में रेनेसां का जो टाइम पीरियड था, लोगों को जगाने का काम किया गया। और ऐसा इसलिए ताकि जो एनलाइटनमेंट का पीरियड था जिसके अंदर उन अंधविश्वासों को क्रिटिसाइज़ किया गया था और उसके बाद तर्क के आधार पर सत्ता की बात की गई थी कि रीजन्स के बेस पे हम क्वेश्चन मार्क लगाएंगे चीज़ों में, इसका जवाब देना पड़ेगा स्टेट को। प्रकृति की ओर लौट चलो, जैसे कि जब State of Nature की कंडीशन थी जहाँ पे सभी लोग इक्वल थे, कोई भी भेदभाव नहीं था लोगों के बीच में, है ना दोस्त, बिल्कुल शांतिप्रिय लोग रहते थे आराम से। तो रूसो ये कहता है कि फिर से हमें प्रकृति की ओर लौट चलना है उसी कंडीशन में जहाँ पे सब लोग अपने शांति प्रिय से सुखमय ज़िंदगी में रहते हैं, इक्वलिटी होती है, है ना, ना ही कोई भेदभाव होता है, ना ही कोई किसी को सताता है। जैसे कि आज इस टाइम पे लोग स्टेटस के लिए, सिंबल्स के लिए एंड दोस्त वेल्थ के लिए, अपनी हैसियत को बढ़ाने के लिए मरे फिरते हैं। उस टाइम में तो ऐसा कुछ था ही नहीं, इसलिए इंसान को प्रकृति की ओर लौट चलना है उसी वाले सेम कंडीशन में, रिटर्न टू नेचर। तो आज रूसो ये भी कहता है कि ये बट पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन हम ऐसा ज़रूर कर सकते हैं कि उस उस टाइम की कंडीशन को हम आज ऐसा बना सकते हैं ताकि लोगों को इक्वलिटी मिल जाए। इसके लिए दोस्त आ, आगे इसने अपनी थ्योरीज दी, लेकिन इसकी थ्योरीज को, रूसो की थ्योरीज को आगे आने वाले कुछ और थिंकर्स ने और फिलोसफर ने उसको अडॉप्ट किया और इसको और आगे प्रमोट किया। जैसे कि उनमें नाम आता टी एच ग्रीन का, जिसने दोस्त रूसो के जनरल विल थ्योरी को आगे बढ़ाया और इसको एक आइडियल थ्योरी माना कि भाई हम आगे इसको बढ़ाएंगे और इसको अच्छा भी लगा। तो रूसो इस तरीके से एक महान फिलोसफर बन गया। देखते ही देखते सोसाइटी के अंदर स्टेट पे कंसेप्ट दिया, राइट्स की बात करी, लोगों को आगे मतलब किस तरीके से स्टेट का एक कानून होना चाहिए, सोशल कॉन्ट्रैक्ट किस तरीके से लोगों का होना चाहिए। एंड साथ ही दोस्त रूसो ने समाज में इस चीज़ की बात करी कि आज स्वतंत्रता का महत्व बहुत ज़्यादा है। उसी तरीके से जैसे इंसान State of Nature की कंडीशन में रहता था, प्राकृतिक अवस्था में रहता था, लेकिन आज इंसान पैदा तो स्वतंत्र ही होता है, लेकिन वो सभी जगह बंधनों से बंधा हुआ है। उसके ऊपर दोस्त भारी फोर्स का एक कह सकते हो कि इनविजिबल हैंड है जो उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल कर रहे होते हैं। ये दोस्त रूसो के द्वारा कहा गया है। अब यहाँ पे हम ये समझते हैं कि रूसो के द्वारा जो कंडीशन बताई गई है प्राकृतिक दशा की, पहले हम इसको समझते हैं, देन आगे चल के जो कंडीशन आई जिसको हमने सिविल आप कह सकते हो दोस्त, उसको हमने सिविल सोसाइटी कह दिया। एक ऐसी कंडीशन जब पॉपुलेशन थोड़ी सी हुआ करती थी, इक्वलिटी में लोग रहा करते थे, कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं था। लेकिन जैसे ही टाइम टू टाइम बढ़ता चला गया, लोगों ने एक सोसाइटी बना ली, एक अपनी आपस में बिन के गवर्नमेंट बनी, एक स्टेट बनी। तो इन दोनों के बीच की जो कंडीशन है उसको हम थोड़ा कंपेयर करते हैं। देखिए दोस्त, सबसे पहले हम आपको पहले यूँ समझते हैं, State of Nature की कंडीशन आपको समझ में आ गया। ऐसी कंडीशन जहाँ पे सभी लोग इक्वल थे, जानवरों के जैसे थे, फैमिली परिवार कुछ भी ना हो करती थी, कोई स्टेट कोई गवर्नमेंट कुछ भी नहीं है ना। जैसे कैसे आदि मानव का जो टाइम हुआ करता था सेम वैसे ही बिल्कुल आराम से लोग रहा करते थे, शांति से, किसी को कोई मतलब ही नहीं था, ये था। लेकिन State of Nature की कंडीशन में जो ह्यूमन कंडीशन हुआ करती थी वो दो पार्ट्स में डिवाइड हुई। ये प्री वाला टाइम है जब कोई रिसोर्सेज वगैरह नहीं था और इंसान प्राकृतिक दशा में रहा करता था, क्योंकि इसमें जनसंख्या कम थी, स्मॉल पॉपुलेशन हुआ करती थी, इसलिए लोग प्राकृतिक से यानी कि नेचर से उतना ही लेते थे जितना उनको एक टाइम में नीड है, बस वो उन्होंने खा लिया, काम खत्म। लेकिन जब देखते देखते पॉपुलेशन इंक्रीज हुई, जब सिविल सोसाइटी बनी, नागरिक समाज बनने स्टार्ट हुआ। नागरिक समाज का मतलब होता है एक पूरी सोसाइटी बन गई जो पर्टिकुलर एक बाउंड्री के अंदर रहनी स्टार्ट हो गई, और जो पर्टिकुलर बाउंड्री था वही स्टेट कहलाया, और उस स्टेट को रेगुलेट करने के लिए गवर्नमेंट बन गई। और गवर्नमेंट कैसे बनी और स्टेट कैसे बना? जब लोगों ने एग्रीमेंट करके शक्तियाँ सौंप दी एक राजा को, तो लोगों ने स्टेट को बनाया, ना कि स्टेट ने लोगों को बनाया। और स्टेट किसका परिणाम है? सोशल कॉन्ट्रैक्ट का परिणाम है। क्लियर है, ये चीज़ समझ में आ गया? कोई स्टेट कैसे बना? लोगों ने आपस मिलके आपस में मिलकर एक कॉन्ट्रैक्ट किया कि भाई तुम हमारी सुरक्षा करोगे, हम तुम्हें राइट दे रहे हैं, और जो हमारी सुरक्षा करेगा वो पूरी एक एक ऐसा एक एरिया होगा, उस एरिया को हमने एक स्टेट कह दिया। तो स्टेट कैसे बनता है ये दोस्त पता आपको? एक स्टेट बनता है लैंड से, भूमि से, गवर्नमेंट से जो उस पर शासन करेगी, पॉपुलेशन से जो उस भूमि पर रहेगी, फोर्थ सोवरेनिटी से यानी कि संप्रभुता से जो गवर्नमेंट के पास पावर होगी उसको ही सोवरेनिटी कहा जाता है। तो इन चारों चीज़ों को मिलाकर लैंड यानी कि एक तरह से स्टेट बनती है। क्लियर है? तो ये कंडीशन है। तो जब सिविल सोसाइटी बनेगी तो अब इंसान क्या होगा दोस्त, लार्ज पॉपुलेशन हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे रिसोर्सेज हुआ करते थे और इंसानों को कोई कमी नहीं थी रिसोर्सेज की, वो नेचर से जितना चाहिए उसको उतना ले लेता था। लेकिन जैसे टाइम बीतता चला गया अब इंसानों को रिसोर्सेज की कमी होनी स्टार्ट हो गई, अभाव की स्थिति आ गई, स्केर्सिटी ऑफ सिचुएशन, यानी कि यहाँ पे क्या स्केर्सिटी हो गई रिसोर्सेज की। लेकिन देखते ही देखते और क्या हुआ दोस्त आगे चल के, अब लोगों ने जब प्राकृतिक व्यवस्था हुआ करती थी तो रिसोर्सेज फुलफिल थे, काफ़ी सारे रिसोर्सेज अवेलेबल थे, तो कोई लेबर का काम नहीं करता था, है ना, यानी कोई प्रोडक्शन वगैरह नहीं करता था। जितना लोगों को चाहिए एक टाइम के लिए उतना नेचर से उसको मिल ही जाया करता था। लेकिन जब सिविल सोसाइटी बनी तो लोग लालची हो गए, आज तो खाते ही थे, अपने कल के लिए भी बचाते थे, अपने रिश्तेदारों के लिए बचा बचा लेते थे, और लोगों को जैसी पॉपुलेशन बढ़ती चले गई तो रिसोर्सेज भी कम हो गए, जनसंख्या ज़्यादा हो गई। इसलिए अब लोगों को क्या हुआ, जो सामानों को बनाना स्टार्ट करना पड़ा, यानी कि अब लोगों को प्रोडक्शन करना पड़ा, उत्पादन करना पड़ा। इसके लिए लेबर बिकम्स नेसेसरी, यानी कि अब सिविल सोसाइटी के अंदर जब स्टेट बन गई तो श्रम यानी कि लोगों को काम करना ज़रूरी हो गया। जब स्टेट नहीं थी, जब इक्वल थे, State of Nature की कंडीशन में थे, तो स्टेट जब नहीं थी तो लोगों को काम करना जरूरी नहीं था, नेचर से ही वो इतना ले लेते थे, इतना उनका पेट भर जाया करता था। पेट मतलब यहाँ पे है उनको रिसोर्सेज जो उनकी नीड है वो फुलफिल हो जाया करती थी, उनकी जरूरत पूरी हो जाया करती थी। यहाँ पे प्राकृतिक समानता थी, नेचुरल इक्वलिटी हुआ करती थी। लोगों को सिविल सोसाइटी यानी स्टेट बनने के बाद स्टेट के द्वारा लीगल इक्वलिटी दी गई, लेकिन नेचुरल इक्वलिटी अब नहीं रही है, बल्कि अब तो संविधान में कहा गया है कि कास्ट के बेस पे, रिलीजन के बेस पे, बर्थ प्लेस के बेस पे, लैंग्वेज के बेस पे, है ना दोस्त, इन सभी के बेस पे, रिलीजन के बेस पे कोई किसी को डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा। ये बात क्यों कहनी पड़ी? क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन इन चीज़ों के बिहाफ पे होता है। अगर इन सभी के बिहाफ पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो रहा होता तो आखिर ये बात बोलना ही क्यों पड़ता, इन चीज़ों को कॉन्स्टिट्यूशन में क्यों शामिल करवाना पड़ता है, इक्वलिटी की बात क्यों करनी पड़ती? आखिर सिविल सोसाइटी में इन चीज़ की जरूरत पड़ गई है हमें, अब पहले इन सब की जरूरत नहीं हुआ करती थी, ठीक है। तो इंसान देखो दोस्तों कैसा इंसान होता है यार। नेक्स्ट, प्राकृतिक अवस्था में लोगों को बिल्कुल स्वतंत्रता थी, नेचुरल लिबर्टी थी, बिल्कुल जो मर्जी है वो कर सकते हो आप, जहाँ मर्जी जाओ, कुछ भी करो यार, आप किसी से कोई मतलब ही नहीं था। आप पढ़ो या ना पढ़ो, आप घूमो या घूमो, जो मर्जी करना आप करो यार। लेकिन जैसे ही सिविल सोसाइटी बनी तो अब क्या हुआ, नेचुरल लिबर्टी की जगह अब सिविल लिबर्टी आ गई। सिविल लिबर्टी का मतलब एक स्टेट के नागरिक होने के नाते आपको जो लिबर्टी मिलती है वही सिविल लिबर्टी कहलाती है। मान लो मैं इंडियंस हूँ तो इंडियन होने के नाते मेरे को फंडामेंटल राइट्स मिला हुआ है, मेरे को फंडामेंटल ड्यूटीज़ मिला हुआ है, ये उन एंड पॉलिटिकल राइट्स मिला हुआ है, हमें इकोनॉमिक राइट्स मिला हुआ है। तो एक ऐसे राइट्स जो एक सिविल्स को ही मिलते हैं, अगर कोई फॉरनर्स अगर भारत में आता है तो उनको वो पॉलिटिकल राइट्स वगैरह नहीं मिल पाते, जब वोट नहीं डाल सकते वो, नहीं जो वो इलेक्शन में खड़े हो सकते हैं, तो एक सिविल राइट्स हमें मिलता है। तो सोसाइटी के अंदर पहले नेचुरल लिबर्टी हुआ करते थे और अब सिविल लिबर्टी हो गई। एक नागरिक होने के नाते हमें स्वतंत्रता दी गई, ठीक है। लेकिन पहले इंसान होने के नाते जो धरती पे हम आए हैं, नेचर ने हमें स्वतंत्रता दी थी, ठीक है दोस्त। तो पहले समझ सकते हो, पहले भगवान के द्वारा थी, अब स्टेट के द्वारा स्वतंत्रता दी गई है, ये कंसेप्ट समझिए आप। तो इस तरीके से अपनी आवश्यकताओं के अनुसार प्रकृति के भंडार से ग्रहण करते थे, यानी कि freedom to draw from nature according to need, यानी कि इस टाइम पे अकॉर्डिंग टू नीड वो अपनी नेचर से लिया करते थे। लेकिन जब सिविल सोसाइटी बन गई तो श्रम के फल की सुरक्षा, यानी कि protection of the fruit of labour, that mean जो जितना वो काम करेंगे वो उतना ही फल पाएंगे, ठीक है। आपको जो आपकी मेहनत होगी, जितना आप परिश्रम करोगे उतना ही आपको फल मिलेगा। तो ये दोस्त कंपेयर किया मैंने आपको, प्लीज़ एग्जाम्स के अंदर दोस्त जैसा मैं आपको बता रहा होता हूँ वैसे आपको डायग्राम भी बताना होता है। पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के स्टूडेंट चीज़ों को क्रिटिकली एनालाइज कर पाते हैं चीज़ों को। अब इंट्रोडक्शन आपने लिख दिया, थिंकर के व्यूज़ आपने लिख दिए, चीज़ों को थोड़ा डायग्राम में फुल ऐसे फ्लो चार्ट के अंदर समझाओ, टीचर समझ जाएगा बच्चा बड़ा अच्छा बड़ा पढ़ कर आया है भाई, तो कुछ ऐसा धमाकेदार तरीके से लिख के बताया करो, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम क्या तो अब जो ये दोस्त कंडीशन होगी, जब स्टार्टिंग का जो टाइम पीरियड हुआ करता था, रूसो बताता है कि जब भी State of Nature की कंडीशन थी तो लोग आत्मरक्षा कर लिया करते थे, है ना, कोई ऐसा खतरा नहीं था लोगों को, फिर वो आत्मरक्षा यानी कि सेल्फ प्रिजर्वेशन आराम से कर लिया करते थे और वो एक दया भावना, एक पिटी लाइफ जिया करते थे। दया भावना जैसे कि दयालु इंसान होता है, बिल्कुल आराम से यूं करके आराम से रहा करता था, कोई किसी से डर नहीं और ना ही वो किसी को डराया करता था। होब्स की बात ने रूसो ने नहीं कही। जैसे होब्स ने कहा दोस्त कि इंसान को दूसरे इंसान से डर हुआ करता था, लेकिन रूसो ने कहा कि इंसान शांति प्रिय रहा करता था, कोई किसी से डर नहीं थी, बिल्कुल आराम से भाईचारे की तरह, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं हुआ करती। लेकिन जैसे समय बीतता चला गया, समय का पहिया चलता है, दिन ढलता है और कंपटीशन बढ़ता चला जाता है, है? प्रतिस्पर्धा बढ़ती चली जाती है और लोग सेल्फिनेस हो जाते हैं। अब लोग स्वार्थी हो जाते हैं। अब लोग जो भी कुछ करते हैं तो वो अपने लिए करते हैं, जिस भी काम में वो इन्वॉल्व होंगे तो पहले अपना फ़ायदा सबसे पहले देखते हैं। यही तो रियलिटी है मेरे दोस्त। दोस्त इस चैप्टर के अंदर जो चैप्टर हमारा यूनिट टू है, इसके अंदर State of Nature की कंडीशन हमने देख लिया और अब हम देखते हैं Origion of inequality. ये चीज़ हम समझते हैं पहले, क्यों जब आप Origion of inequality समझ जाओगे तो जनरल विल की थ्योरी समझाना मेरे लिए आसान होगा आप सभी को। चलिए पहले Origion of inequality समझाता हूँ आप सभी को। तो हम पहले एनालाइज करते हैं इनइक्वालिटी को कि आखिर ये समाज में आया कैसे। अब देखो दोस्त, इंसान चाहे अपने काले गोरे को लेकर, छोटे बड़े को लेकर, अमीर गरीब को लेकर, अपने धर्म रिलीजन्स को लेकर, लैंग्वेज को लेकर, बर्थ प्लेस को लेकर, अगर इन सभी बातों को लेकर अगर उसको सताया जाए, किसी और इंसान के साथ उसको कंपेयर करके उनको उन फंडामेंटल नीड से, है ना, उनको मूलभूत सुविधाओं से वंचित रखा जाए कि भाई तू इस पर्टिकुलर जगह पे तू जन्म हुआ या तेरा कलर काला है, तेरे को इन रिसोर्सेज से नहीं दिया जाएगा, तो झोपड़े में रहेगा और जो गोरे लोग हैं वो बड़े बड़े बिल्डिंग में रहेंगे। अगर इन बातों से कहकर अगर लोगों का साथ इस टाइम डिस्क्रिमिनेशन किया जाए तो ये इंसानियत तो है नहीं यार। तो रूसो ने इन्हीं बातों को समझाया है कि ये इक्वलिटी का ओरिजिन हुआ कैसे। तो Origion of inequality इसी का नाम ही है सिद्धांत का। अभी देखा ना दोस्तों यहाँ पे हमने Origion of inequality, ये वर्ड रूसो ने ही यूज किया है, वही as it is same word आपके सिलेबस में डाल दिया गया है। तो पहले हम ये समझते हैं Origion of inequality जो रूसो के द्वारा दिया गया है। अब हम इंट्रोडक्शन के साथ समझेंगे, ठीक है। एक तो टॉपिक हमारा इंट्रोडक्शन हो गया जो रूसो ने दिया है हमारे यहाँ पे। देखिए तो रूसो की एक बुक है, ये बुक जो है रूसो की, ये 1755 में आई थी, जब ये कंपटीशन जीता था। ऐसे कंपटीशन जब हुआ था उसके बाद ये जीता था, लगभग पाँच साल के बाद ये बुक आई थी, ठीक है। और इस बुक का नाम क्या था? Discourse on the origin and foundation of inequality. इस बुक को दोस्तों आप यहाँ पे देख लिए, इसको शॉर्ट में कहा जाता है विषमता पर वार्ता, यानी कि discourse on inequality 1755। Please book का नाम याद रखना, और जब बुक ये पब्लिश हुई है उस टाइम को भी याद रखना। ये बुक किसके द्वारा पब्लिश की गई है?
Rousseau के द्वारा इस बंदे का भी नाम याद रखना। पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के अंदर जब आप इन चीज़ों को, छोटी छोटी चीज़ों को आप दोस्त आप लिखते हो, डालते हो आंसर्स के अंदर, वजनदार आंसर बन जाता है, टीचर इंप्रेस हो जाता है, मार्क्स भर के मिलते हैं दोस्त आप सभी को, ठीक है। सेमेस्टर एग्जामिनेशन है यार, फोड़ देना सिक्स सेमेस्टर, तगड़ा किल्ला गाड़ कराना एग्जाम के अंदर। इसके बाद जितने भी आपके मार्क्स वगैरह आए हैं उन सभी के साथ अभी आपके मार्क्स मर्ज हो जाएंगे और अच्छे परसेंटेज आपके बन जाएंगे। कहीं पे एंट्रेंस वगैरह है, किसी चीज़ में आप हायर एजुकेशन में एडमिशन लेना चाहते हो, बिना किसी एंट्रेंस के दोस्त आपका एडमिशन हो जाएगा, मेरिट बेस पे हो जाएगा। क्यों? ग्रेजुएशन के अंदर अच्छे मार्क्स आपके आए होंगे, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया विषमता पे वार्ता, इसे आपको समझ आ गया। तो विषमता पे वार्ता यानी कि जो इनइक्वालिटी का विचार है Rousseau का, ये Rousseau ने अपनी इस वाले बुक में दिया है जिसका नाम है विषमता पे वार्ता, यानी कि discourse on the origin of inequality. इसमें इसने क्या कहा है दोस्त, इसने प्राकृतिक दशा की पहले बात करी कि जब प्राकृतिक दशा हुआ करता था तो इंसान बिल्कुल इक्वलिटी के साथ रहा करता था, कोई इनइक्वालिटी नहीं थी, लोगों को स्टेट से, परिवार से, फैमिली से किसी से कोई मतलब नहीं था, यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ हुआ ही नहीं करती थी, कोई ऐसी चीज़ एग्जिस्ट नहीं किया करती थी वहाँ पे। लेकिन लोगों ने आत्मरक्षा के बारे में समझ लिया था। लेकिन अभी दोस्त Rousseau ने ये वर्ड यूज़ किया ना कि इंसान जानवरों के समान था, पशुओं के समान था, लेकिन इंसान सिर्फ दो चीज़ों में अलग था उन जानवरों से कि लोग जो है, इंसान जो है वो अपनी आत्मरक्षा करनी जानते हैं, ठीक है, वो सेल्फ प्रिजर्वेशन जानते हैं, और वो दया भावना यानी वो पिटी है। That means आज हम देखते हैं ना दोस्त, किसी लाचार गरीब को देखते हैं तो उन पर दया सी आ जाती है, तो इंसान के अंदर ये दया भावना है, ये वही दया भावना है जिसकी वजह से इंसान ये अलग कर पाता है कि उसके लिए क्या सही है, उसके लिए क्या गलत है। ये हम डिफरेंट कर सकते हैं क्योंकि हमारे में बुद्धि है, हमारे अंदर विवेक है, तो इसी वजह से हम उन जानवरों से अलग हैं। ये बात कह दी यहाँ पे Rousseau ने। तो आगे चल के जैसे ही टाइम पीरियड बढ़ता चला गया, थोड़े से पॉपुलेशन इंक्रीज होते चले गए। इसके बाद बढ़ गया कॉम्पिटिशन। क्या बढ़ गया दोस्त? प्रतिस्पर्धा बढ़ती चले गए और लोग सेल्फिनेस हो गए, जैसा कि आपको मैंने अभी बताया था। कॉम्पिटिशन बढ़ा, लोग सेल्फिनेस हो गए। क्यों? इस कॉम्पिटिशन के अंदर हमें अपने सोशल स्टेटस को बनाना है, हमें वो वेल्थ इकट्ठा करना है, हमें एक पोजीशन चाहिए, हमें एक अपना एक तजुर्बा चाहिए, हमें अपनी हैसियत को बढ़ानी है, और इस हैसियत को बढ़ाने के लिए हमें सेल्फिनेस बनना पड़ेगा। क्या भाई, क्या भतीजा दोस्त, क्या घर वाले, क्या बाहर वाले, बस हमें तो बस अपना देखना है भाई, है अपना देखना है। तो ये सेल्फिनेस बना दिया लोगों ने, सभी जगह पे अपना फ़ायदा देख पाना, ये हो गया। आगे चल के दोस्त जब इनलाइटनमेंट का टाइम आया था, आपको मैं पहले ये समझा देता हूँ कि ज्ञानोदय का मतलब क्या होता है इनलाइटनमेंट का। देखो दोस्त, हुआ ये कि जब टाइम था 1700 या 1600 का, ये जो टाइम पीरियड था, इस टाइम पीरियड के दौरान और इससे पहले जो मिडिएवल पीरियड चल रहा था, उस टाइम लोगों को अंधकार टाइम में रखा गया, जो कि आपको मैंने मॉडर्निटी वाले चैप्टर में समझाया था कि चर्च के द्वारा या तमाम ऐसे राजाओं के द्वारा लोगों को लिबर्टी नाम मात्र की दी जाती थी, लोगों को राइट्स भी नहीं था कि वो कानून के ऊपर सवाल कर सके या राजा से कोई क्वेश्चन पुट अप कर सके। इसी चीज़ को दोस्त देखते हुए इनलाइटनमेंट आया। इनलाइटनमेंट का मतलब ये हुआ कि अब लोगों को जगाना है ताकि लोग अपने पॉलिटिकल और सोशल राइट्स की बात कर सके और अंधविश्वास को दूर करके अंधविश्वास जो भाई आडंबर चले आ रहे थे, लोगों को गलत गलत जानकारी देके मेन जो क्वेश्चंस हैं जैसे कि लिबर्टी, राइट्स एंड डेमोक्रेसी, इन सब चीज़ों से दूर रख दिया गया था। लोग उन सब चीज़ों की बात करें। देन दोस्त फाइनली रीजन्स की बात की गई। किसकी बात करी गई? रीजन्स की बात करी गई। रीजन्स मतलब कि लोग अब तर्क बुद्धि से काम करेंगे, अपनी लॉजिक की बात करेंगे। ऐसा नहीं कि भाई है क्रॉस दिखा दो, लोग बोलेंगे भाई इस क्रॉस को देख लो और दान दक्षिणा दे दो, पेटी के अंदर सारी इच्छाएं पूरी हो जाएगी। इन बातों को रिजेक्ट कर दिया गया। ये सारी ये क्या बात मतलब हुआ भाई, दान दक्षिणा देना गलत बात नहीं है, जो हमारी मर्जी को वो देंगे हम, है जैसे चर्च के द्वारा कहा जा रहा था। तो इन सभी बातों को रिजेक्ट किया गया। देन फाइनली पॉलिटिक्स से पॉलिटिक्स से रिलीजन्स को भी अलग कर दिया गया, आपको मैंने तो समझाया था ये। और इनलाइटनमेंट के बाद हुआ ये, लोगों में ज्ञान का उदय हुआ, लोगों ने रीजन्स यानी तर्क बुद्धि का यूज किया, तर्क का यूज किया और finally rights, equality, in liberty, इन सब की बातों की डिमांड करनी स्टार्ट कर दी। और देखते ही देखते और ज्ञानोदय दोस्तों जो है ये एनलाइटनमेंट, इसका जो मेन जो नारा था ना वो ये था कि ऐतिहासिक परिवर्तन मानव समाज की प्रगति, प्रोग्रेस का कारण बनता है। अगर ऐतिहासिक कोई ऐसी परिवर्तन हो जाए जो बहुत लंबे टाइम से चले आ रही है और उसको आज चेंज कर दिया जाए, मान लो दोस्त कि बहुत लंबे टाइम से इंडिया के अंदर तीन तलाक का मुद्दा चला आ रहा था, उसको चेंज किया गया तो उसका लोगों पे या सोशल इम्पैक्ट पड़ा महिलाओं के ऊपर। एंड मान लो तो बिहार के अंदर या शराब बंद कर दिया गया तो बेशक दो ब्लैक में वो दिया, दिया गया है, वो वो अलग बात है, लेकिन कुछ समय के लिए महिलाओं के ऊपर इम्पैक्ट पड़ा उसका, महिलाएं के ऊपर जो डोमेस्टिक वायलेंस हुआ करते थे वो कहीं ना कहीं कम हुए। तो ऐसे और भी ऐसे इश्यूज हैं जो बहुत लंबे टाइम से चले आ रहे हैं और उसका फैसला ले लिया जाए तो वे ऐतिहासिक फैसला बन जाता है। जम्मू कश्मीर से धारा तीन सौ तीन सौ सत्तर हटाया गया तो ऐतिहासिक फैसला बन गया वो। उसका इम्पैक्ट ये हुआ कि जम्मू एंड कश्मीर की जो सिचुएशन है वो पहले के मुकाबले में आज बहुत बेहतर है। ठीक है दोस्त, इस तरीके से क्या हुआ, वो मानव समाज की प्रगति का कारण बन जाता है। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि एनलाइटनमेंट के बाद जो भी हिस्टोरिकल डेवलपमेंट हुए उसके वजह से ह्यूमन बींग्स में, इंसानों में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हुआ। तो पहले हम ये समझते हैं कि अब जाके रूसो ने अपने विचार क्या दिए इनइक्वालिटी पे, कैसे कैसे असमानता का ओरिजिन हुआ। ठीक है, पहले तो हमने ये देखा कि State of Nature की कंडीशन, प्राकृतिक अवस्था में लोग इक्वालिटी के साथ रहते थे, जैसे ही पॉपुलेशन बढ़ी लोग सेल्फिशनेस हो गए और कहीं ना कहीं वो अपने रिसोर्सेज को इकट्ठा करने लग गए और जो रिसोर्सेज लेस हुए वो रिसोर्सेज लेस होने की वजह से वो गरीब ही गरीब रह गए। तो यहाँ से कहीं थोड़ा फैसला जो है, फासला इन दोनों के बीच में वो आना स्टार्ट हो गया। और रूसो ने और कहा क्या और क्यों आया ये इनइक्वालिटी। देखिए दोस्तों रूसो क्या कहता है। रूसो का तर्क, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे यहाँ पे देख सकते हैं, हिंदी मीडियम वाले यहाँ पे देख सकते हैं। रूसो का तर्क यह था कि यूरोप के लोगों ने सामाजिक विषमता को बढ़ावा देकर, यूरोप के लोगों ने सोसाइटी के अंदर इनइक्वालिटी को प्रमोट करके, बढ़ावा देकर, हिंसा का सहारा लेकर, वॉयलेंस का सहारा लेकर, अफ्रीका में भी और दुनिया भर के और देशों के अंदर, न्यू वर्ल्ड के अंदर आदिवासियों पर घिनौना प्रभुत्व स्थापित कर लिया। यानी कि दोस्त रूसो ये कहना चाहता है कि अफ्रीकन कंट्री से लेकर दुनिया के तमाम कंट्री के अंदर वेस्टर्न कंट्री के जो लोग हैं, यानी कि जो यूरोप के लोग हैं, जबकि यूरोप से ही बिलोंग करता था भाई, ये देख लो रूसो, फिर भी इसने जो बातें कही है दमदार है। यूरोप के लोगों ने सामाजिक विषमता, सोशल इनइक्वालिटी को प्रमोट किया, वॉयलेंस को प्रमोट किया और अफ्रीकन लोगों को गुलाम बनाया, उनके ऊपर घिनौना प्रभुत्व स्थापित कर लिया। क्योंकि अंग्रेज जहां भी जाते थे यही कहते थे हम तो सभ्यता सिखाने आए हैं, हम तो लोगों को सिविलाइज बनाने आए हैं। घिनौना प्रभुत्व स्थापित करके जो तथाकथित सभ्यता विकसित की थी उसी को वे प्रगति की संज्ञा देते थे। जो प्रभुत्व, जो डोमिनेंस स्थापित किया है, जो डोमिनेंस स्टैब्लिश किया गया है अफ्रीकन लोगों पे, उन्हीं को दोस्त इन यूरोपियन कंट्री के लिए प्रगति कहलाता है, उन्हीं के लिए वो प्रोग्रेस कहलाता है। तो रूसो को द्वारा ये कहा गया, बहुत बड़ी बात है दोस्त ये तो। नेक्स्ट पॉइंट रूसो ने क्या कहा कि जो भी प्रचलित विषमता का विश्लेषण है इसने उस तरीके से किया और उन विषम विषमताओं को दूर करने की मांग की। यानी कि जो भी उस टाइम में, जब ये रूसो का टाइम पीरियड था, सत्रह सौ बारह में से दोस्त इसका जन्म हुआ था और 1778 में ये मरा था, तो उसके बीच में जो टाइम पीरियड है, इसके बीच में इसने सोसाइटी में जो भी प्रॉब्लम है, चाहे काले गोरे की प्रॉब्लम थी, आपको पता है अफ्रीका वाली प्रॉब्लम दोस्त, सोसाइटी के अंदर अमीर और गरीब की हुआ करती थी, तो उन सभी प्रॉब्लम को इसने एनालाइज किया और उन विषमताओं को दूर करने की मांग की। एक चीज़ दोस्तों ध्यान रखना, रूसो अपने टाइम के पहले के सभी फिलोसफर से बिल्कुल अलग था। क्यों? क्योंकि इससे पहले के जो थिंकर्स थे, फिलोसफर थे, उन्होंने सभी इक्वालिटीज़ को, इनइक्वालिटीज़ को एक ही कैटेगरी में इंक्लूड कर दिया था कि भाई ये सारी जो इनक्वालिटी इनक्वालिटीज़ है, विषमता है, वो एक ही कैटेगरी के हैं। लेकिन इस बंदे ने आया, ये इसने कहा कि नहीं, इनइक्वालिटी अलग अलग तरीके की होती है। एक होता है नेचुरल इनइक्वालिटी और एक होता है, है जो असमानताएं परंपरागत रूप से चले आ रही है। अब इन दोनों को दोस्त इसने कैटेगराइज किया। इससे पहले आप ये समझिए, इसने जो बड़ी बात करी है, इसने विषमताओं को दूर करने की मांग की है। जो सामाजिक अन्याय अन्याय जो बढ़ता जा रहा है, सोशल जो इनजस्टिस हो रहा है लोगों को, जो इन चीज़ों को प्रमोट करता है, इसने रूसो ने उन चीज़ों को ख़त्म करने की बात की। और अपने इस बुक के अंदर इसने क्या किया दोस्त, विषमताओं को, इनइक्वालिटीज़ को दो पॉइंट्स में कैटेगराइज कर दिया इसने। इसने कहा कि सभी तरह की जो विषमताएं, इनइक्वालिटीज़, वो एक ही कैटेगरी में नहीं होती दोस्त, वो दो तरीके के होती है। और इससे पहले के जो भी फिलोसफर थे उन सभी ने सभी जो विषमताएं हैं, जो इनइक्वालिटी, उनको एक ही कैटेगरी में रखा था। इसने आके दोस्त दो अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। कैसे? दो में इसने डिवाइड कर दिया था। इसने पहले को कहा प्राकृतिक विषमता यानी कि नेचुरल इनइक्वालिटी, दूसरों का कहा परंपरागत विषमता यानी कि कन्वेंशनल इनइक्वालिटी।
जो प्राकृतिक इनइक्वालिटी है उसका मतलब ये हुआ कि कुछ ऐसी इनइक्वालिटी है जो ईश्वर के द्वारा ही बनाई गई है, नेचर ने बनाया है, उसमें इंसान का दोष क्या बनाया गया है। अब मान लो कोई काला है तो उसमें इंसान की क्या गलती। जैसे मलिक मोहम्मद जायसी ने कहा था क्लास ट्वेल्थ हिंदी में दोस्तों मैंने पढ़ा था ये, कि मेरे सूरत पे मेरे रंग पे क्या पड़ता हो, उस पर चेचक के दाग काफ़ी सारे हुआ करते थे, तो मुझ पे क्या हंसते हो, उस बनाने वाले पे हंसो। उनका राजा जब मजाक उड़ा रहा था यार, तो ये बड़ी भयंकर लाइन लगी मुझे यार यहाँ पे। तो वही नेचर जो इनइक्वालिटी नेचर ने दिया है, मान लो कोई काले होने पे अगर उनके साथ भेदभाव किया जाता है, तो यहाँ पे इनका क्या मकसद है भाई, ये कोई काला है, कोई मानसिक रूप से कमज़ोर है, है ना, कोई डिसेबल है इन पर्सन है, या कोई मान लो दोस्त कोई छोटा है, कोई लंबा है, कोई मोटा है, कोई है, मतलब समझ सकते हो, कोई पुरुष को बनाया है, किसी को महिला को बनाया गया है, तो किसी भी तरीके से तो इनको हम कोई चेंज तो कर नहीं सकते, ये तो नेचर ने बनाया है भाई, ये तो भगवान की देन आप समझ सकते हो यहाँ पे। तो इसी को रूसो ने कहा ये तो अटल है, अटल मतलब जिसको चेंज नहीं कर सक किया जा सकता, अपरिवर्तनीय है या अनचेंजनेबल है। ये क्या है, ये अनचेंजनेबल, आप समझ सकते हो। इसको रूसो ने कहा है अनअल्टरेबल। क्या है, कहा है इसको अनअल्टरेबल। क्लियर है, इसको चेंज नहीं किया जा सकता, ये सोसाइटी में नेचर के द्वारा ही दी गई है और नेचुरली है ये। नेक्स्ट जो है वो परंपरागत विषमता है। परंपरागत मतलब जो लंबे समय से चलते आ रही है और ये आज भी कहीं ना कहीं किसी भी तरीके से सोसाइटी में एग्जिस्ट करती है, ठीक है, इसको कहा गया कन्वेंशनल इनइक्वालिटी। और इसमें क्या क्या आते हैं दोस्त, इसके अंदर मान लो कि कोई लड़की है तो लड़की होने की वजह से, कोई गर्ल है, कोई फीमेल है, तो उसको फीमेल होने की वजह से सभी पुरुषों के द्वारा दोस्त का आज प्रताड़ित किया जाता है, है ना, डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। या कोई काला है तो उसको इसलिए उसे उसको अलग झोपड़ी में रखा जाता है, और कोई गोरा है तो उसको अलग बिल्डिंग में उसको रखा जाता है, है ना। अंग्रेज़ों ने यही तो किया भाई अफ्रीका में जाके यार, उनके साथ कितना डिस्क्रिमिनेशन किया। और कोई ये कहे कि भाई तू काला है तो इस मेरे से बिल्कुल दूर रहेगा, तेरी परछाई भी मेरे ऊपर ना आ जाए, मैं गोरा हूँ तो मैं मैं दूषित हो जाऊँगा। तो ये सारी जो परसेप्शन से सोसाइटी में ये बढ़ते बढ़ते चले गई, है ना। तो गोरों ने जैसे कालों पर दोस्तों राज करना स्टार्ट कर दिया। तो इसी तरीके से कह सकते हैं कि जो परंपरागत विषमता है, जो कन्वेंशनल इनइक्वालिटी है, ये नेचर की देन नहीं है, ये तो दोस्त सोसाइटी की देन है। ये सोसाइटी ने इसको बढ़ावा दिया है अपनी सोशल स्टेटस को बढ़ाने के लिए, क्योंकि दोस्त कुछ लोगों ने हैसियत के हिसाब से, संपदा और शक्ति, स्टेटस, वेल्थ और पावर के हिसाब से क्या किया, सोसाइटी में इनइक्वालिटीज़ को इंक्रीज कर दिया। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ जाएगा कि ये सब इंक्रीज जो हुए हैं वो सिर्फ इन तीन चीज़ों के वजह से हुए हैं। अब जरा दोस्त खुद सोचो, आप चाहते हो ना अपनी स्टेटस को बढ़ाना, आप चाहते हो ना कि कब तक हम प्राइवेट जॉब करेंगे, अरे हमारे भी गवर्नमेंट जॉब लग जाए, ठाट से बैठेंगे, काम करिए ना करें, पैसा तो आते रहेगा, सैलरी। ये भी हम चाहते हैं कि हमें पावर मिले, स्टेटस को बढ़ाना चाहते हैं, हमारे पास धन दौलत पैसा गाड़ी बंगला बंदी संदी सब हो हमारे पास, है ना, वेल्थ हो हमारे पास एंड पावर हो हमारे पास, शक्ति हमारे पास होनी चाहिए। तो ये तीन चीज़ों ने दोस्त इनइक्वालिटी को प्रमोट किया है। और सोसाइटी के अंदर ऐसे लोगों को प्रिविलेज क्या मिला हुआ है दोस्त, विशेषाधिकार मिला हुआ है, है ना। ये लोग अपने आप को एक मानते हैं कि हमें विशेष राइट्स है, स्पेशल राइट्स है जीने का, और ऐसे लोग जो हैं इनको ईश्वर ने ही बहुत कमज़ोर बनाया है, मंद बुद्धि के लोग बनाए हैं। तो ऐसे लोगों पे कुछ जो पैसे वाले लोग हैं, कुछ गोरे लोग हैं, ये अपना राज करेंगे क्योंकि यही तो सिविलाइज लोग हैं, इनका ये मानना है। तो रूसो ये कहता है कि ये परिवर्तनीय है, ये अल्टरेबल है, दैट मीन्स ये अल्टरेबल है, ये चेंजेबल है। क्या है दोस्त ये? ये चेंजेबल है, इसको चेंज किया जा सकता है क्योंकि ये सोसाइटी की देन है और जो सोसाइटी की देन है वो चेंजेबल होती है। अब मान लो एक एग्जांपल देता हूँ आपको कि को गोरे लोग काले लोगों पे शासन करें या गोरे लोगों को एक अलग से मतलब कि बहुत अच्छी घरों में है, बंगले में रखा जाए और ये काले लोग हैं इसलिए इनको झोपड़ी में रखा जाए क्योंकि ये काले लोग हैं। तो ये क्या है यार, है? ये सोसाइटी के तो देन है। आखिर रंग को लेकर एक इंसान को ये कहा जाए कि भाई तू मेरे से अलग हो जाए तो मतलब कि सोसाइटी में बिल्कुल बैकवर्ड है, तू हाशिए पर रहेगा, तो बिल्कुल अनटचेबिलिटी का प्रमोट करना, ये सारी बात मतलब सोच सकते हो, ये सोसाइटी की देन है ये। तो रूसो यही कहता है यार कि यहीं से स्टार्ट होती है इनइक्वालिटी को ख़त्म करने की डिमांड। तो क्या करते हैं दोस्त, यहीं से बात आती है समानता के सिद्धांत की बात, थ्योरी ऑफ इक्वालिटी। अब लोग बात करते हैं इक्वालिटी की। अगर ये सारी घटनाएं नहीं होती, अगर कन्वेंशनल इक्वालिटी जो इनइक्वालिटी है वो नहीं होती, आखिर क्यों करते हैं हम इक्वालिटी की बात? तो अब यहीं से स्टार्ट होती है इक्वालिटी की बात। हम यह मांग नहीं करते कि सारे काले लोगों को गोरा बना दिया जाए, हम तो दोस्त यही मांग करते हैं कि जो गोरे लोग हैं वो काले लोगों पे इस तरीके का भेदभाव ना करे कि वो गोरे लोग हैं तो इसलिए उनका स्टेटस ज़्यादा है और वो काले लोग इसलिए उनका स्टेटस कम है, है ना। तो ये हम ये डिमांड तो नहीं करते दुनिया के लोग। तो रूसो यही कहता है कि डिमांड ये नहीं किया जाता कि सभी लोगों को गोरा बना दिया जाए, है ना, फेयर एंड लवली लगा लगा के, ये तो डिमांड दोस्तों होता नहीं है। <laughs> डिमांड ये किया जाता है कि इन लोगों को इक्वलिटी का, है ना, इक्वल ट्रीटमेंट दिया जाए, यानी कि equal protection of law, equality before the law, कानून की नज़र में सभी इक्वल हों, यही तो प्रमोट किया जाता है भाई। लेकिन हुआ क्या, रूसो का विचार ये है कि प्राकृतिक विषमता अधिकांशतः अटल, अनअल्टरेबल है, मतलब कि चेंज नहीं हो सकती, जो प्राकृतिक विषमता है अनचेंजेबल है ये। लेकिन जो परंपरागत विषमता है, जो कन्वेंशनल जो इनइक्वालिटी चली आ रही है, ये कुछ हद तक इसमें चेंज किया जा सकता है। तो है ना, तो अकॉर्डिंग टू रूसो इसने बताया कि नेचुरल जो इनइक्वालिटी है इट मोस्टली क्या है ये दोस्त, अनअल्टरेबल है, बट द ट्रेडिशनल या दोस्त कन्वेंशनल इसको भी कहा जाता है, कन्वेंशनल जो इनइक्वालिटी है can be change to a great extent, यानी कि इसके कुछ जोड़ दे के सोसाइटी में यानी कि फोर्स लगा के इसको चेंज किया जा सकता है। तो जो आधुनिक जो ये जो टाइम है, रूसो ये कहता है कि ये जो कन्वेंशनल जो इनइक्वालिटी चली आ रही है, जो परंपरागत लंबे टाइम से जो ऐसा मानते हैं चले आ रही है, ये उनको चेंज नहीं कर रहे भाई, ये कह के कि है ये चेंज नहीं करेंगे हम। जहाँ पे दोस्त आज इस टाइम में अभी क्या बताया रूसो ने कि प्राकृतिक ने जो दिया है वो चेंज नहीं किया जा सकता, और आज ये टाइम ये आ गया है आज इस मॉडर्न टाइम के अंदर कि लोग अपनी इस बुद्धि का यूज करके जो प्रकृति ने दिया उसको भी चेंज कर देंगे। है क्या कहता है भाई, आधुनिक युग के संदर्भ में देखें तो कई तरह की प्राकृतिक विषमता भी सर्वथा अटल नहीं रही है भाई, अब चेंज किया जा सकता है। यानी कि जो अनचेंजेबल था दोस्त उसको भी चेंजेबल बना दिया गया है, है ना, अल्टरेबल बना दिया गया है। कैसे देखते हैं यहाँ पे, मान लो दोस्त कोई पतला सा इंसान है, कोई दुबला पतला इंसान है, तो इसको प्रकृति ने दुबला पतला बनाया हुआ है। आप मेरी वीडियो जाके देखिए, सबसे पहली वीडियो है, देखिए दोस्तों ये मेरी सबसे पहली वीडियो है, ये देखिए भाई आप, और इस वीडियो के अंदर मैं कैसा लग रहा हूँ आप सभी को, और आप देखिए भाई जैसा भी है, लेकिन नेचर ने मुझे ऐसा बनाया हुआ था। तीन साल बाद हम चेंज हो गए। तो जो पतला दुबला इंसान है ये तो नेचुरली था, तो ये अगर न्यूट्रिशन लेता है, ये अच्छे अच्छे पोषण तत्व लेता है, हरे पीले सब्जी खाता है दवा की वजह से, तो ऐसा ही वो है, मोटा सांडा गेंडा बन जाएगा, ऐसे ही होगा यार। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि चीज़ों को हम इस तरीके से यूटिलाइज़ करके हम प्राकृतिक चीज़ों में भी चेंज ला सकते हैं। मान लो कि कोई प्राकृतिक रूप से कमज़ोर था, उसकी मेंटल हालत ठीक नहीं थी, तो वो मानसिक शक्ति, मेंटल स्ट्रेंथ को भी इंक्रीज करने के लिए अच्छी एजुकेशन लेगा ताकि उसकी मेंटलिटी को ठीक किया जा सके, है ना, उसका जो जो स्ट्रेंथ है, जो उसकी क्रिएटिविटी है वो भी इंप्रूव हो सके। तो इन सब चीज़ों को जो प्राकृतिक ने लोगों को कमज़ोर बनाया भी है कि जिसको, वो भी अपने स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर सकता है। ये बात दोस्त बताया आज के इस टाइम है। मान लो दोस्त कोई काला है तो फेयर एंड लवली लगा को गोरा हो सकता है। मेरा दोस्त ये कहने का मतलब इसका ये हुआ कि लोगों ने, अब देखो यार किसी का रंग ही काला होता है, अब अब भैंस को अगर फेयर एंड लवली लगा दोगे यार तो वो गोरा थोड़ी ना हो जाएगा यार। लेकिन मान लो कि जिसका रंग थोड़ा है सांवला सा, उसको अच्छा सा ब्लीच करवा दीजिए, है ना, वो क्या क्या कहते हैं जो लड़कियां करती है यार, मैंने फेयर लवली का पिक्चर लगाया है, उसको फेयर लवली लगा दीजिए भर भर के, तो उसका अगर इतना सा चेहरा होगा तो इस लेवल से वो इस लेवल पर ज़रूर आ जाएगी या आ जाएगा, ऐसा हो सकता है ना। तो इस टाइम पे जो नेचर की जो चीज़ है उसको भी हम चेंज कर सकते हैं। तो सोसाइटी में जो ये इनइक्वालिटी है, अब ये लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इनको ख़त्म करने के लिए डिमांड करे, और यही चीज़ दोस्त रूसो ने प्रमोट करी है। विषमताएं अन्यायपूर्ण है, तो जो अनजस्ट है उसको हमें ख़त्म करना है और उनमें परिवर्तन लाया जा सकता है, तभी समानता का आदर्श राजनीतिक जो एक आइडियल पॉलिटिकल लाइफ है वो शुरू होगा, लोगों को एक ज़िंदगी जीने का अच्छा सा मौका मिलेगा। तो इनइक्वालिटी दोस्त कहीं नहीं होना चाहिए है। अब दोस्त हमने देखा कि लोग, भारत की कहानी देख लो भाई, ऊंचे जो जाति के लोग हैं ब्राह्मण वगैरह, इतिहास में हम सब तो पढ़ा है यार, वो निचले जाति के लोगों का पानी तक नहीं पीते थे, उनको उनमें टच, टच भी नहीं होते थे, गांव से दूर रखा जाता था। जैसे लगा ना भाई कि भाई कोई बिल्कुल है ना, आप समझते हो कि ऐसे भारत के काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स रहे हैं, तो उन जातियों से दूर रहना यार, बताओ यार है। तो ये इंसान का इंसान से प्रेम होता है, इंसानियत की पहचान होती है, ये जाति को पहचान बना दिया गया, बताना यार जरा। तो प्राकृतिक विषमताएं नहीं होती, बल्कि ऐसी विषमताएं होती है जो सामाजिक व्यवस्था में घर घर कर चुकी है। यानी दोस्त आज के टाइम देखा जाए तो जो भी आज इनइक्वालिटी है वो आज एक एक चीज़ पे बिल्कुल घुस चुकी है, और कुछ लोग तो उसको आदत बना अपना बना कर रखा है लोगों ने यार, है ना, उस इनइक्वालिटी में रहने का। अब कुछ लोग दोस्तों ये स्लम्स एरिया में रहते हैं, आप उनको कितना भी अच्छा घर दे दो वो वहाँ से खाली करके नहीं जाएंगे, क्योंकि उनकी उस जगह की आदत लग चुकी है। ठीक है दोस्त, चलिए अंधविश्वासों पर अब प्रहार करना पड़ेगा ताकि सामाजिक न्याय की मांग की जा सके, यानी कि स्ट्रोंग अटैक करना पड़ेगा, एक मूवमेंट चलाना है इसके लिए ताकि स्ट्रोंग तरीके से हम डिमांड करें, देन सोसाइटी में इक्वलिटी लाया जाए। तो वही कंडीशन जो State of Nature की कंडीशन थी, सभी लोग इक्वल थे, ये सारी बात दोस्तों रूसो के द्वारा कही गई है। अब रूसो क्या कहता है यहाँ पे, जो इनइक्वालिटी है इस चार्ट में समझिए आप, ये चार्ट आपको समझ में आ गया दोस्त तो सब कुछ समझ में आ जाएगा। देखिए दोस्तों चार्ट क्या है, एक तरफ क्या आपका प्राकृतिक विषमता नेचुरल इनइक्वालिटी, और एक तरफ है आपका परंपरागत विषमता यानी कि कन्वेंशनल इनइक्वालिटी। प्राकृतिक विषमता के अंदर जो भी देन है वो प्राकृतिक की देन है, यानी प्रोडक्ट ऑफ नेचर, हम एक नेचर के प्रोडक्ट हैं। लेकिन जब कन्वेंशनल इनइक्वालिटी की बात करते हैं तो प्रोडक्ट ऑफ सोसाइटी बन जाते हैं हम, यानी कि फिर सोसाइटी के देन बन जाते हैं हम। काला गोरा छोटा नीचा धर्म जाति भेदभाव, इसे सोसाइटी की देन है। नेक्स्ट, ये अपरिवर्तनीय होता है, ये अनचेंजेबल होता है, ये अ, क्या होता है अनअल्टरेबल होता है ये, लेकिन ये होता है अल्टरेबल, दैट मीन्स ये चेंजेबल होता है, इसको चेंज किया जा सकता है, क्योंकि जो नेचर के द्वारा इनइक्वालिटी है इसमें परिवर्तन की मांग नहीं की जा सकती। अब दोस्तों कोई अफ्रीकन को बोले कि तो आप तो फेयर लवली लगा ले तो वो गोरे हो जाएगा, तो कैसे हो सकता है यार। तो जो चीज़ सोसाइटी के अंदर जो इनइक्वालिटी नेचर के द्वारा है वो तो है ही है यार, वो तो देख सकते हैं हम, ठीक है। अब लेकिन जो सोसाइटी ने बना दिया है कि काले के साथ काला होने के वजह से उसके साथ भेदभाव किया जाए, तो ये चीज़ तो यार नेचर के द्वारा नहीं सोसाइटी के द्वारा दी गई है, तो इसमें चेंज करने की मांग की जा सकती है। इसी की वजह से दोस्त अफ्रीका लोगों ने अब कह सकते हो यार कि अपना एक तगड़ा सा आंदोलन चलाया, काफ़ी नेल्सन मंडेला को संघर्ष करना पड़ा, कई सालों तक दोस्तों जेल में रहे, फाइनली आज़ाद हुआ ना अफ्रीका यार, साउथ अफ्रीका की कहानी सुना आपने ये सभी, ठीक है। तो रूसो के अनुसार मानव जीवन की आरंभिक अवस्था में जब प्रकृति के भंडार भरे थे तब मनुष्य सुखपूर्ण जीवन जी रहा था। यानी दोस्त रूसो ये कहता है कि जब अर्ली स्टेज था इंसानों का, ह्यूमन लाइफ का, तो जब तो इंसान बिल्कुल हैप्पी लाइफ अपना सर्वाइव कर रहा था, लेकिन टाइम बीतता चला गया, यानी कि जनसंख्या इंक्रीज होती चले गई, रिसोर्सेज कम हो गए। अब लोगों को रिसोर्सेज पूरा करने के लिए खुद बनाना पड़ रहा है, तो लोग अब अपना खुद परिश्रम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, यानी कि प्रोडक्शन स्टार्ट हो गया। अब क्या हो गया, प्रोडक्शन दोस्तों स्टार्ट हो गया यहीं से। अब देखते देखते हम हम इस दशा में आ चुके हैं, इस दशा में आ गए हैं हम, इस कंडीशन में आ गए हैं। देखिए प्राकृतिक दशा यानी कि State of Nature में हम पहले थे, पूरी सब कुछ सही चल रहा था, कोई भी दिक्कत नहीं। देखते देखते दोस्त क्या हुआ, जनसंख्या बढ़ी, पॉपुलेशन बढ़ी, नागरिक समाज बन गया, क्योंकि सोशल कॉन्ट्रैक्ट वगैरह हुए, स्टेट बन गया, सोसाइटी बन गई, है ना, इनइक्वालिटी आ गया, क्योंकि लोगों ने स्टेटस को लेकर, वेल्थ को लेकर एंड पावर को लेकर सेल्फिनेस होते चले गए और देखते देखते अमीर गरीब का एक फासला बढ़ता चला गया। रिसोर्सेस एक जगह पे इकट्ठे हो गए, कुछ लोग रिसोर्सेस लेस बन गए, गरीब ही रह गए। तो यहाँ से हो गया नागरिक समाज की स्टार्टिंग, स्टेट सोसाइटी की स्टार्टिंग, इसको हमने सिविल सोसाइटी कहा। इसके बाद जैसे ही ये सिविल सोसाइटी बना, सोसाइटी में दोस्त न्यायपूर्ण जस्टिसेबल यानी कि दोस्त न्याय की मांग स्टार्ट हुई, क्योंकि इक्वलिटी को लेकर ख़त्म करने के बाद लिबर्टी को लेकर, है ना, जस्टिस को लेकर, राइट्स को लेकर डिमांड स्टार्ट हुई। तो इस टाइम कुछ सब कुछ सही चल रहा था। जैसे ही स्टेट वगैरह सोसाइटी वगैरह सिविल सोसाइटी बनी, लोगों ने जस्टिस की डिमांड करना स्टार्ट करी, क्योंकि उनके साथ इनइक्वालिटी होना स्टार्ट हो गया। तो इन तीनों पॉइंटों को दोस्त समझाने के लिए सोशल यानी कि State of Nature को, सिविल सोसाइटी को और न्यायपूर्ण जस्टिसेबल को, इन तीनों पॉइंट को समझाने के लिए रूसो ने क्या किया है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी दी है, जो कि दोस्त अभी हमने समझा, लेकिन फिर भी इस थ्योरी को हम डीपली समझेंगे, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी को। आज के दोस्त इस क्लास में हमने State of Nature समझा, Origion of inequality समझा, इन दोनों टॉपिक को हमने बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया है। इन टॉपिक्स की जो नोट्स हैं उसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको ले सकते हो। साथ ही दोस्त अब नेक्स्ट क्लास के अंदर हम समझेंगे सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी एंड जनरल विल की थ्योरी, और जितने भी दोस्त ये पूरे Modern Political Philosophy के जो टॉपिक्स होंगे सभी मैं खत्म करवाने वाला हूँ। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना। ऐसे वीडियो पूरे यूट्यूब पे आपको और कहीं नहीं मिलने वाली। तो दोस्त थोड़ा सा इनकरेज करना मुझे यार, चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करना, और ये वीडियो कैसी लगी जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, ताकि Next Video मैं जल्दी लेकर आऊँ। चैनल पर बने रहना। जय हिंद, जय भारत।